नमस्कार दोस्तों, आईआरसीटीसी क्वार्टर थ्री रिजल्ट के साथ साथ एक और बड़ी न्यूज़ लगा रहा हूं दोस्तों, लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों, दिसंबर तिमाही में 17% मुनाफा बढ़ा है आईआरसीटीसी का और 300 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। आईआरसीटीसी क्वार्टर थ्री रिजल्ट, इस दौरान आईआरसीटीसी को 300 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। पिछले साल की समान तिमाही में कंपनी को 255.5 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ है। कंपनी ने मार्केट क्लोज होने के बाद नतीजे जारी किए हैं। आज स्टॉक में एक दशमलव एक नौ फीसदी की तेजी देखी गई। दोस्तों, आईआरसीटीसी ने आज 13 फरवरी को मौजूदा वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही के नतीजे जारी कर दिए हैं। आईआरसीटीसी क्वार्टर थ्री रिजल्ट, Indian railway catering एवं टूरिज्म कॉरपोरेशन यानी आईआरसीटीसी ने आज मौजूदा वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही के नतीजे जारी कर दिए हैं। अक्टूबर दिसंबर तिमाही में कंपनी का नेट प्रॉफिट सत्रह दशमलव चार फीसदी बढ़ा है। इस दौरान आईआरसीटीसी को 300 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। पिछले साल की समान तिमाही में कंपनी को दो सौ पचपन दशमलव पाँच करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था। कंपनी ने मार्केट क्लोज होने के बाद नती-, नतीजे जारी किए हैं। आज स्टॉक में एक दशमलव एक नौ फीसदी की तेजी देखी गई। यह नौ सौ दस रुपये अस्सी पैसे के भाव पर बंद हुआ। कैसे रहे आईआरसीटीसी के तिमाही नतीजे? आईआरसीटीसी ने 13 फरवरी को एक रेगुलेटरी फाइ-, फाइलिंग में कहा कि उसका रेवेन्यू सालाना आधार पर एक, इक्कीस दशमलव आठ फीसदी बढ़कर एक हज़ार एक सौ अट्ठारह दशमलव तीन करोड़ रुपये हो गया। तिमाही के दौरान कंपनी का एबिटडा बीस दशमलव नौ फीसदी यानी तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपए रहा। वहीं एबिटडा मार्जिन सालाना पैंतीस दशमलव पाँच फीसदी की तुलना में पैंतीस दशमलव दो फीसदी हो गया। आईआरसीटीसी भारतीय रेलवे एवं खानपान और टिकटिंग आर्म है जो ट्रेनों में फूड सर्विसेज मैनेज करती है और ऑनलाइन टिकट बुकिंग सर्विसेज प्रदान करती है। कैसा रहा आईआरसीटीसी के शेयरों का प्रदर्शन? पिछले एक महीने में आईआरसीटीसी के शेयरों में करीब छः फीसदी की गिरावट आई है, लेकिन छः महीने में इसने चालीस फीसदी का रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में इसके निवेशकों को इकतालीस फीसदी का रिटर्न मिला है। वहीं पाँच सालों में इसने चार सौ चौरासी फीसदी का बम्पर मुनाफा कराया है।
अगली खबर दोस्तों एक स्टॉक के बारे में है, यह एक्सचेंजिंग सॉल्यूशंस है। इस स्टॉक का प्राइस मात्र एक सौ उनतीस रुपया प्रति शेयर है और इसने पंद्रह रुपये की तगड़ी डिविडेंड देने की घोषणा की है। कंपनी ने इसके लिए एक्स डेट की भी घोषणा की है, जो कि एक्स डेट तेईस फरवरी है।